Hello everyone, welcome back to the channel. So आज का वीडियो बिल्कुल ऑफ द बीट होने वाला है। आज मैं आपसे बिल्कुल Commerce स्ट्रीम के बारे में बात नहीं करने वाला हूं, ना ही मैं कोई करियर ऑप्शंस के बारे में बात करने जा रहा हूं। आज एक स्टोरी के बारे में बात करनी है। वो स्टोरी सभी ने हम अपने घर में सुनी होगी। मैं आज बात करने जा रहा हूं रामायण के ऊपर। अब रामायण में बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन आपके हिसाब से आपका फेवरेट कैरेक्टर कौन सा था, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना। लेकिन हम आज बात करने जा रहे हैं जामवंत जी के बारे में। अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देता हूं। जामवंत जी कौन थे? जामवंत जी वो थे जिन्होंने हनुमान जी की शक्तियों को उनके बारे में बताया। हनुमान जी के अंदर बहुत सारा पोटेंशियल था, लेकिन वो ये बात भूल चुके थे। उस पोटेंशियल को याद दिलाने वाले जामवंत जी थे और हनुमान जी ने सारी चीजें की, तो वो आपको बेहतर पता है। तो जिंदगी में आपको दो चीजें बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। वो क्या कि आपके राम कौन है और दूसरा आपके लिए आपका जामवंत कौन हो सकता है। Here I mean to say आपको अपना एम पता होना चाहिए। राम का मतलब यहां पर यह है कि आपका एम क्या है, आपको किस कॉलेज में जाना है, कैसा करियर ऑप्शन चाहिए, आप कहां रहना चाहते हैं, थ्रू आउट द लाइफ आपका मेन एम क्या है, और आपकी जिंदगी में कोई गुरु है, कोई जामवंत है जो आपकी शक्तियों को बता सके। तो कोशिश करूंगा कि अगले कुछ महीनों में मैं अपने हनुमान का जामवंत बन सकूं, मैं आपको यह बता सकूं कि आपके अंदर पोटेंशियल है और अगर आप थोड़ा सा भी पढ़ाई कर सकते हैं, चाहे मेरे साथ या चाहे किसी एडुकेटर के साथ, तो आप अपने राम को पा सकते हैं, आप अपने एम में पूरे हो सकते हैं। तो जो भी आपका करियर ऑप्शन है, जो भी कठिनाइयां आपको फेस कर रहे हो, प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखो। कोशिश करूंगा कि मैं आपकी जिंदगी का जामवंत बन सकूं।